Haryana की राजनीति की दिग्गज बाप और बेटी की जोड़ी के एक दांव से बदली Haryana की सियासत। भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने किया खेला, खेला भी ऐसा किया कि Haryana Congress में हुड्डा गुट ने कुमारी सैलजा की खुद उनके घर में कर डाली घेराबंदी। नमस्कार, City Tehelka देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ सुधीर जाखड़। City Tehelka के खास शो पॉलिटिकल स्टोरी में आज हम बात करेंगे Haryana की राजनीति में मशहूर बाप और बेटी की जोड़ी यानी पूर्व मंत्री Nirmal Singh और उनकी बेटी chitra sarwara के आम आदमी पार्टी को तगड़ा झटका देकर पार्टी छोड़ने के ऐलान के बाद और Congress में शामिल होने को लेकर Haryana Congress के साथ-साथ Haryana की राजनीति में मची खलबली के बारे में और Nirmal Singh और उनकी बेटी chitra sarwara के Congress में शामिल होने वाली Inside Story के बारे में। और उससे पहले आपको बताते हैं प्रधान जी के नाम से मशहूर दिग्गज नेता पूर्व मंत्री Nirmal Singh और उनकी बेटी chitra sarwara के बारे में। आइए पहले नजर डालते हैं पिता पुत्र की जोड़ी पर। आइए नजर डालते हैं Haryana में कद्दावर नेता रहे पूर्व मंत्री Nirmal Singh साल 1982, 1991, 1996 और 2005 में अंबाला की नग्गल विधानसभा सीट से विधायक चुने गए और कई बार Haryana सरकार में मंत्री भी रहे। Congress से उन्होंने अपने सियासी सफर की शुरुआत की। साल 1976 से 1978 तक वे ब्लॉक युवा Congress के अध्यक्ष रहे। 1978 से 1980 तक वे युवा Congress अंबाला के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट रहे। साल 1980 में वे युवा Congress के प्रदेश महासचिव बने। 1982 से लेकर 1989 तक रिकॉर्ड 7 वर्षों तक Nirmal Singh युवा Congress Haryana के प्रदेशाध्यक्ष भी रहे। 1987 से 89 तक वे Haryana प्रदेश Congress कमेटी के अध्यक्ष भी रहे, जबकि 2000 से लेकर 2005 तक वे जिला Congress कमेटी अंबाला के अध्यक्ष रहे। महज 33 साल की उम्र में साल 1986 में Nirmal Singh कैबिनेट मंत्री रहे। Nirmal Singh को साल उन्नीस सौ चौरानवे में हत्या के मामले में जेल जाना पड़ा। वे करीब 2.5 साल तक जेल में रहे। जेल से ही उन्होंने 1996 में आजाद उम्मीदवार के रूप में नग्गल विधानसभा सीट से चुनाव लड़ा। Nirmal Singh के पक्ष में एक तरफा माहौल था। वे विधायक बने और अन्य सभी उम्मीदवारों की जमानतें जब्त हो गई। 1999 में Nirmal Singh ने फिर से Congress में वापसी की। 2005 में Nirmal Singh दोबारा विधायक चुने गए।
2005 के बाद हुए परिसीमन के बाद Nirmal Singh का हलका बदल गया। उन्होंने 2009 का चुनाव अंबाला कैंट से लड़ा। 2018 में उन्होंने अपनी सियासी विरासत अपनी बेटी chitra sarwara को दे दी। अब बात करते हैं कौन है chitra sarwara। chitra sarwara अखिल भारतीय महिला Congress की पूर्व में महासचिव रही हैं। महिला Congress की राष्ट्रीय सोशल मीडिया इंचार्ज भी रह चुकी हैं। साल 2013 में सियासत में कदम रखा। 2013 में पहला चुनाव लड़ा और नगर निगम का अपना पहला चुनाव जीता। 18 मार्च 1975 को अंबाला कैंट में जन्मी chitra sarwara एक राजनीतिज्ञ के साथ-साथ एक प्रोफेशनल डिजाइनर और समाज सेविका है। 2010 में हुए राष्ट्रमंडल खेलों में डिजाइन मैनेजर के रूप में उनके कौशल और काम को काफी सराहाया गया। 2016 में उन्हें Haryana प्रदेश महिला Congress कमेटी का वरिष्ठ उपाध्यक्ष बनाया गया। 2017 में उन्हें ऑल इंडिया महिला Congress का सोशल मीडिया इंचार्ज भी बनाया गया। चित्रा ने 2019 का चुनाव Congress से टिकट नहीं मिलने पर आजाद उम्मीदवार के रूप में प्रदेश के गृह मंत्री अनिल विज के खिलाफ अंबाला कैंट से लड़ा और करीब चौवालीस हजार वोट हासिल किए। अब बात करते हैं Congress में शामिल होने वाली Inside Story के बारे में। सूत्रों का कहना है कि Nirmal Singh की Congress में वापसी की पहल खुद पार्टी हाईकमान के लेवल पर हुई है। कई दिनों से अंदर खाने बातचीत का दौर चल रहा था। पूर्व केंद्रीय मंत्री और Congress की राष्ट्रीय महासचिव कुमारी सैलजा द्वारा Nirmal Singh की Congress में वापसी का विरोध किए जाने की भी खबरें हैं। 2019 के विधानसभा चुनाव में कुमारी सैलजा के विरोध के चलते ही Nirmal Singh और उनकी बेटी chitra sarwara को विधानसभा की टिकट नहीं मिल पाई थी। पूर्व मंत्री Nirmal Singh ने आजाद उम्मीदवार के तौर पर अंबाला City से विधानसभा चुनाव लड़ा। वहीं उनकी बेटी chitra sarwara ने अंबाला कैंट में भाजपा के कैबिनेट मंत्री अनिल विज को चुनौती दी। Nirmal Singh को पचपन हजार नौ सौ चौवालीस वोट हासिल हुए और चित्रा ने चौवालीस हजार चार सौ छह वोट हासिल करके Congress प्रत्याशी की जमानत जब्त करवा दी थी। इससे पहले 2019 में Nirmal Singh ने कुरुक्षेत्र लोकसभा सीट से Congress की टिकट पर चुनाव लड़ा था। 7 अप्रैल 2022 को Nirmal Singh ने अपने गठित Haryana डेमोक्रेटिक फ्रंट का आम आदमी पार्टी में विलय कर दिया था।
वर्तमान में Nirmal Singh आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयुक्त सचिव के पद पे थे और chitra sarwara Haryana में प्रदेश उपाध्यक्ष थी। आप प्रदेश अध्यक्ष को भेजे इस्तीफे में पार्टी छोड़ने के पीछे दोनों ने निजी कारण बताया है। Nirmal Singh की गिनती Haryana के पूर्व सीएम और विपक्ष के नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा के पुराने और गहरे दोस्तों में होती है। आम आदमी पार्टी में भी रहते हुए Nirmal Singh की हुड्डा के साथ कई बार मुलाकात हुई। हुड्डा लंबे समय से Nirmal Singh की Congress में वापसी करवाने की कोशिश कर रहे थे। अब सूत्रों का कहना है कि यह मामला पार्टी हाईकमान तक पहुंचा और पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव जो संगठन का काम देख रहे हैं केसी वेणुगोपाल ने Nirmal Singh के साथ सीधी खुद बात की और यह बताया जा रहा है कि 5 जनवरी को Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे Nirmal Singh और उनकी बेटी को Congress पार्टी ज्वाइन करवाएंगे। पूर्व मंत्री Nirmal Singh एक समय उत्तर Haryana में बड़ा नाम था और सूत्रों के हवालों से बताया जा रहा है कि पिता पुत्री दोनों को Congress विधानसभा चुनावी मैदान में उतारेगी और अगर Haryana में Congress की सरकार बनती है तो Nirmal Singh को कैबिनेट मंत्री बनाया जाएगा। और इसी कमिटमेंट के साथ ही Nirmal Singh और उनकी बेटी chitra sarwara Congress में शामिल होंगी। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के इस मास्टर स्ट्रोक ने पूर्व केंद्रीय मंत्री कुमारी सैलजा की नींद उड़ा दी है। नींद केवल कुमारी सैलजा की ही नहीं बल्कि Haryana के गृह एवं स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज के साथ साथ अंबाला City से विधायक असीम गोयल की भी उड़ गई है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा के इस दांव से कुमारी सैलजा और उनके एसआर के गुट में बेचैनी बढ़ गई है और इसका फायदा कुमारी सैलजा की उनके घर में राजनीतिक घेराबंदी करने वाले हुड्डा गुट को मिलता नजर आ रहा है। पिता पुत्री की एंट्री से बदले सियासी समीकरण और खासकर अंबाला के सी-, सियासी समीकरण बदलते नजर आ रहे हैं। Nirmal Singh और chitra sarwara की एंट्री के बाद Congress के अंबाला में सियासी समीकरण पूरी तरह बदल जाएंगे। कयास लगाए जा रहे हैं कि Nirmal Singh को इससे पहले दोबारा Congress पार्टी कुरुक्षेत्र लोकसभा से चुनाव लड़वा सकती है और chitra sarwara को Congress पार्टी चुनावी मैदान में उतार सकती है, वो भी विधानसभा के चुनावी मैदान में। भूपेंद्र सिंह हुड्डा के मास्टर स्ट्रोक और सैलजा की बढ़ती परेशानी पर और बाप बेटी की जोड़ी के Congress में आने पर सियासी समीकरण कैसे रहने वाले हैं, अपने विचार कमेंट्स में लिखकर जरूर बताएं। और अगर आपको हमारी Inside Story पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और हर खबर पर पैनी नजर बनाए रखने के लिए देखते रहिए City Tehelka. शुक्रिया।